नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चंदन कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Crack Ncert में। दोस्तों, हमने एक सेशन शुरू किया था जिसका यह तीसरा वीडियो है। इस सेशन में हम लोगों ने क्या शुरू किया है कि जो भी जो स्टूडेंट है जिनका क्लास टेन का board exams है उसके लिए मैं बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन चुनकर एक्सप्लेनेशन के साथ बताने वाला हूँ, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में। इससे क्या होगा कि रहेगा क्वेश्चन एक ही, पर मैं आपको इससे जुड़ा हुआ और भी क्वेश्चन बता दूंगा। और याद रखिएगा, ये जो भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं बहुत ही ज़्यादा चांस है आपके एग्जाम में आने के, और इस क्वेश्चन में बहुत ही बढ़िया तरीके से एकदम ईजी लैंग्वेज में आपको मैं समझाऊंगा, जिससे आपको प्रॉफिट ये होने वाला है कि आप एग्जाम में ये क्वेश्चन आते ही सॉल्व कर दोगे, क्योंकि जो प्रेजेंटेशन होगा आप देखिएगा कैसा होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का क्वेश्चन है नेपोलियन कोड। नेपोलियन कोड है क्या और नेपोलियन कोड इतना इम्पोर्टेंस क्यों रखता है हमारे हिस्ट्री में? तो चलिए मैं बताने वाला हूं आपको कि देखिए नेपोलियन कोड क्या है। जब आप क्लास नाइन में पढ़े होंगे कि जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, लोगों ने वहाँ के लास्ट राजा लुइस सिक्सटीन को मारकर क्या किया था, आ, डेमोक्रेसी ला दिया था, अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया था। क्यों मारा था राजा को? क्योंकि राजा का अत्याचार बहुत बढ़ गया था, ठीक है, बहुत ज़्यादा भेदभाव था समाज में, लोगों को मर मर के टैक्स देना पड़ता था। तो लोग क्या किए थे, राजा को मार दिए थे, अपना खुद का क्या किए थे, डेमोक्रेसी बना लिए थे। अब लोग अपना खुद रूलर को चुनने लगे, ठीक है, इतना तक ठीक था, अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया था। उसी टाइम क्या हुआ, नेपोलियन एक छोटा सा सैनिक था, सैनिक था, ये धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक दिन क्या हुआ, सबसे हेड बन चुका फ्रांस का, जिसको बोलते हैं डायरेक्टर। और ये डायरेक्टरी रूल में आने के बाद फ्रांस का राजा बन गया, ठीक है। राजा इसलिए बना क्योंकि नेपोलियन बहुत ही प्रतिभाशाली व्यक्ति था, आ, इसमें लीडरशिप का गुण बहुत ज़्यादा था, ठीक है दोस्तों। राजा बनने के बाद लोगों को बराबरी का हक दिलाने के लिए उसने एक नया लॉ बनाया, नया कानून लाया, और इसी को बोलते हैं नेपोलियन कोड। देखिए नेपोलियन को the great बोलते हैं। नेपोलियन बहुत ही महान था क्योंकि वो पहला राजा था दुनिया में जो राजा होते हुए मोनार्की सिस्टम में रह के भी उसने लोगों को फंडामेंटल राइट दिया था, लोगों को बराबरी का अधिकार दिया था। बहुत सारे ऐसे काम करके चला गया वो कि यूरोप के लोगों ने ठान लिया कि अब उनको एक कंट्री चाहिए। तो नेपोलियन कोड के बारे में काफ़ी बार पूछा गया। तो जैसे इसका पहला पॉइंट क्या बनता है आपके आंसर में, तो पहला पॉइंट ये बनता है कि नेपोलियन सिंप्लीफाइड एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स। मतलब देखिए वैसे तो फ्रांस बहुत बड़ा कंट्री था और उसमें जितने भी गांव और शहर थे लगते थे कि एक उसी में बहुत सारे कंट्री है, एक ही देश में लगता था बहुत सारा कंट्री है, देश है। क्यों? एक जगह से दूसरे जगह आप जाइए तो टैक्स बढ़ जाता था वहाँ पे। एक जगह से दूसरे जगह उसी फ्रांस में ही जाने में एक गांव से दूसरे गांव उन्हें वीज़ा का जरूरत पड़ता था, परमिशन लेना पड़ता था। जैसे उनको लगता था कि वो अपने ही देश में ना जाके किसी और देश में जा रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता था, लोगों में भेदभाव बढ़ता था। वो सोचते थे कि हम अपने इलाकों के लिए ही लड़ेंगे क्योंकि हमारा फ्लैग अलग है, झंडा अलग है, ठीक है। तो लोगों में भेदभाव बढ़ रहा था और इसी के कारण वो लोग गुलाम बने हुए थे। समाज जब भी टूटता है तो गुलाम ही बनता है, याद रखिएगा। और जब भी, भी लोग एक साथ आते हैं वह देश गुलाम ना होके बहुत ही बड़ा कंट्री बनता है। तो नेपोलियन ने क्या किया, नेपोलियन कोड जो बनाया उसने सिंपल सा बोल दिया कि फ्रांस में गांव हो या शहर, अब तुम लोग फ्रेंच सिटीजन हो, ना कि गांव के हो और ना कि तुम ये, तुम्हारा ना तो अलग कोई झंडा होगा ना कुछ भी, एक ही, एक ही गवर्नमेंट रहेगा सबके लिए, एक ही रूल चलेगा सबके लिए, और उस रूल से कोई भी बड़ा नहीं होगा, वो रूल सब पे बराबरी पे लाएगा, ठीक है। पहला बात ये याद रख लिया, सिंप्लीफाइड कर दिया उसने, हजार गवर्नमेंट नहीं रहेंगे, एक ही गवर्नमेंट रहेगा, उसी का रूल चलेगा फ्रांस में। और उसके बाद क्या किया, abolish the feudal system and the freed peasants from serfdom and the manorial dues. आपको पता होगा कि फ्रांस के लोगों पे हजार तरह का टैक्स था, घर है उसका टैक्स, प्रॉपर्टी है उसका टैक्स, अगर कैटल्स है जानवर तो उसका टैक्स, चर्च को टैक्स, इतने सारे टैक्स दे दे के वो बेचारे उनके पास इतना पैसा नहीं बचता था कि दो वक्त का रोटी वो जुटा पाए। तो इसने क्या किया, फ्रा-, नेपोलियन ने क्या किया, ये सारे टैक्स को ख़त्म कर दिया। उसने फ्यूडल सिस्टम को ख़त्म कर दिया, लैंडलॉर्ड वाला सिस्टम, जमींदारी, कि अपने यहाँ लोगों को काम करवाएगा गुलाम की तरह, ये सिस्टम को पूरी तरीके से नेपोलियन ने ख़त्म कर दिया। अब लोगों को फ्री कर दिया कि आज से आप लोग फ्री हैं, अपने मन मुताबिक काम करिए, आपको अब गुलाम नहीं बनना होगा, आ, अपने मन मुताबिक प्रोफेशन लीजिए, पढ़ाई कीजिए और बहुत ढेरों काम किए। तो याद रखिएगा कि ये जितने फालतू वाले टैक्स थे, लैंडलॉर्ड वाला सिस्टम था, वो सबको ख़त्म कर दिया, ठीक है। और तीसरा, in the towns to guild restriction were removed. देखिए मैंने अभी बताया कि फ्रांस में जैसे दो गांव हैं, एक गांव से दूसरे गांव में अगर जाना है तो परमिशन लेना पड़ रहा है और उस गांव में जाने पे 20% 10% टैक्स बढ़ जा रहा है। तो टैक्स कब बढ़ते हैं? अरे आप अलग कंट्री में जाइएगा तो टैक्स बढ़ता है, परमिशन लेना पड़ता है। अपने ही कंट्री में ये सब अगर लगे तो, तो लोग कभी एक ही नहीं हो पाएंगे। तो इसने क्या किया, ल-, नेपोलियन ने बोला कि ये सब मैं चीज़ हटाता हूँ अब से। अब फ्रांस में आप कहीं भी जाकर बसिए, कहीं भी जाकर ज़मीन खरीदिए, आपका अपना हक है, कहीं भी आराम से बिजनेस स्टार्ट करिए, अपना सामान फ्रांस के किसी कोने में बेचिए, आपके ऊपर कोई भी रेस्ट्रिकेशन, प्रतिबंध नहीं लगने वाला है। तो ऐसे क्या हुआ, लोग सोचने लगे कि वाकई फ्रांस अब एक हो चुका है, ठीक है।
तो याद रखिएगा ये कि ये सारा कुछ खत्म कर दिया। गिल्ड गिल्ड रेस्ट्रिकेशन मतलब होता है बिजनेस में जो प्रॉब्लम्स आता है उसने सारे प्रॉब्लम्स को दूर कर दिया। उसके बाद transport and communication system were improve. और नेपोलियन ने क्या किया, हर गांव को शहर से जोड़ दिया। गांव को शहर से क्यों जोड़ दिया? क्योंकि इसका पहले जो रेवोल्यूशन हुआ था फ्रांस में, उसमें एक जगह से दूसरी जगह अगर सामान पहुंचाना हो तो बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अच्छे रोड नहीं थे और रोड, रोड का कमी था, इसलिए सामान वहाँ पर पहुँचने पे बहुत महंगा होता था और गरीब लोग बेचारे खरीद नहीं पाते थे, ठीक है। और एक लोग दूसरे लोग से ज़्यादा संपर्क नहीं कर पाते थे क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन नहीं था, कम्युनिकेशन नहीं था, अलग-अलग लैंग्वेज था। तो नेपोलियन ने बोला कि फ्रांस में जो भी लोग हैं एक ही लैंग्वेज रहेगा, वो होगा फ्रेंच लैंग्वेज, उसी में सबको बात करना है, ठीक है। और एक ही कंट्री को मानना है, एक ही हमारा फ्लैग रहेगा, झंडा रहेगा। और उसने गांव को शहर से जोड़ दिया कि, कि लोग आसानी से एक जगह से दूसरे जगह पे जा सकें और अपना हर काम सुविधा आसान, सुविधापूर्वक आसानीपूर्वक कर पाएँ। याद रखिएगा ये पहला राजा था जो इसने किया। Peasants, artisan, workers and the new businessman businessman enjoyed a new found freedom. इसके पहले जो गरीब लोग थे उनको अपना ज़मीन खरीदने का हक भी नहीं था। क्यों नहीं था? कि अगर अपना ज़मीन खरीद लेंगे तो मालिक बन जाएंगे, अगर वो मालिक बन गए तो गुलामी कौन करेगा लैंडलॉर्ड के पास, जो बड़े-बड़े ज़मींदार के पास। तो उसने क्या किया, ये सारे सिस्टम को ख़त्म कर दिया। अब जो नए लोग हैं, बिजनेसमैन वाले लोग हैं, उनको बहुत तरह का छूट दिया गया, उनके ऊपर कोई भी प्रतिबंध नहीं था। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं पीजेंट्स, पीजेंट्स जो किसान थे उनको बोला गया अब आप पे कोई रूल नहीं करने वाला है, सिर्फ नेपोलियन करेगा, एकमात्र राजा। आपके ऊपर जो हज़ार जो रूल करने वाले लैंडलॉर्ड थे वो अब नहीं रहेंगे, आपको ज़मीन आप खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, ये आपका मर्जी। उसके बाद आर्टिसन, आर्टिसन जो भी थे कलाकार, उनको क्या किया गया, बहुत सम्मान दिया गया। जो पहले गरीबी के जीवन जी रहे थे उनको बहुत सम्मान दिया गया। Workers and new businessman enjoyed, जितने भी वर्कर्स थे, न्यू बिजनेसमैन थे, बराबरी पे ला दिया गया, ठीक है। बराबरी पे ला देने के कारण क्या हुआ, बहुत अच्छा बिजनेस चमका। लोगों के, लोग जो पहले गरीबी में जी रहे थे अब वो अच्छा ज़िंदगी जीने लगे और आराम से, बहुत आराम से इजी तरीके से ट्रांजेक्शन होने लगा फ्रांस में। ये सब किसके बदौलत होता, हो रहा था, नेपोलियन। और यही नेपोलियन कोड है जो इसमें इतने सारे इम्प्रूवमेंट किए गए हैं जो आपको याद रखना जरूरी है। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्वेश्चन में। आप, अ, नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस करेंगे इजी लैंग्वेज में। तब तक, आ, मैं यही बोलूँगा कि आपको जो भी क्वेश्चन में डाउट है वो क्या कीजिएगा, आप कमेंट कर सकते हैं मुझे। और अगर आपको किसी भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट करिए। और वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलिए, दोस्तों को सब्सक्राइब करिए।